जय हिंद दोस्तों, प्यारे छात्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AV_AnkitStudy में। प्यारे छात्रों, आज की इस वीडियो में आपको मैं BSc first year major paper first के फर्स्ट चैप्टर आव्यूह के वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो एक नंबर में पूछे जाते हैं, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर इस वीडियो को जो भी विद्यार्थी फर्स्ट बार देख रहा है तो इस चैनल को अगर आपने subscribe ना किया है तो इसको subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो डालता रहता हूं इस चैनल पर, इसलिए इन वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल को subscribe करें। तो देर ना करते हुए हम इस वस्तुनिष्ठ प्रश्न को अच्छी तरीके से इनको मैं राइट आंसर आपको बताता जाऊंगा। और यह जो प्रश्न है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यह एक नंबर में अवश्य कर पूछे जाते हैं, इसलिए देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न का पहला क्वेश्चन। तो जैसा कि पहला क्वेश्चन है, आव्यूह एक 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 की जाति है, तो <clears throat> इसकी जाति क्या होगी? इसकी जाति होगी एक। ठीक है, राइट आंसर हो गया। <clears throat> दूसरा क्वेश्चन है, यदि आव्यूह ए दिया है कि अभिलाक्षणिक मान है आव्यूह दो एक जीरो तीन। अब आपको पता होना चाहिए आव्यूह में जो क्षैतिज होती हैं उसे हम पंक्ति बोलते हैं, और जो खंबे टाइप में होती हैं, मतलब खंबे के तरीके से होती हैं, उसे हम स्तंभ बोलते हैं। ठीक है, अगर नंबर रो ऐसा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? पंक्ति। और अगर नंबर खड़े में है तो इसको हम बोलेंगे क्या, क्या बोलते हैं इसको? स्तंभ। इसे सी से प्रदर्शित करेंगे और इसे आर से। ठीक है, तो यदि आव्यूह ए दिया है दो एक जीरो तीन के अभिलाक्षणिक मान है तो इसका अभिलाक्षणिक मान क्या होगा? इस दो और तीन का क्या होगा? दो और तीन इसके अभिलाक्षणिक मान है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो और तीन। तीसरे नंबर का क्वेश्चन है, मैट्रिक्स ए बराबर दो दो एक एक तीन तीन एक एक दो दो के आइगन मान है, तो इसके आइगन मान क्या होंगे? पाँच एक एक। ठीक है, चौथा क्वेश्चन है, आव्यूह एक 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 की जाति है, इसकी जाति क्या होगी? इसकी जाति होगी एक। ठीक है, क्योंकि आव्यूह की इसमें सभी जगह क्या है? एक है, इसलिए इसकी जाति क्या होगी? एक। पांचवा क्वेश्चन है, आव्यूह A cos theta sine theta sine theta minus cos theta के आइगन मान है, तो इसका आइगन मान क्या होगा? आंसर आएगा प्लस माइनस एक।
ठीक है, छठवां क्वेश्चन है, एन कोटि के इकाई आव्यूह की जाति होती है, क्या होती है इसकी जाति? तो इसकी जाति होती है एन। सातवां क्वेश्चन है, कोटि तीन के इकाई आव्यूह की जाति है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक। आव्यूह, आठवां क्वेश्चन है, आव्यूह ए की शून्यता है, इसकी शून्यता क्या होगी? इसकी शून्यता होगी एक। क्या लिखा है इसमें? आव्यूह की ए की शून्यता क्या है, तो इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक। <clears throat> तो नौवां क्वेश्चन है, यदि ए बराबर आव्यूह एक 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 दो चार एक चार आठ तथा ए की जाति है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन। दसवां क्वेश्चन है, मैट्रिक्स तीन इंटू तीन तीन की जाति है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक। ठीक है, अब हम देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन, आव्यूह ए बराबर तीन दो एक जीरो के आइगन मान होंगे, तो इसके आइगन मान क्या होंगे? तो इसका राइट आंसर होगा एक और दो। बारहवां क्वेश्चन दिया है, आव्यूह ए एक दो तीन दो के आइगन मान एवं आइगन सदिश हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरा, यानी कि सी, अल्फा बराबर माइनस वन फोर तथा, ठीक है। तेरहवां क्वेश्चन है, यदि किसी आव्यूह की जाति तीन है तब इसे परिवर्त आव्यूह की जाति है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, यानी कि तीन। प्यारे छात्रों, इस चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe ना किया हो तो इस चैनल को अभी के अभी subscribe कर ले, और आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंच सके और इस वीडियो का आप फुल मज़े ले सकें, क्योंकि यह वीडियो आपकी bsc फर्स्ट ईयर के पेपर मैथ में जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे वह इन्हीं प्रश्नों से मिलकर आएंगे। तो चौदहवां क्वेश्चन है, आव्यूह ए की जाति क्या है? तो इसकी जाति क्या होगी? दो, क्योंकि इसमें सिर्फ एक और एक है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, आव्यूह ए बराबर एक जीरो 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 माइनस दो जीरो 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 तीन के आइगन मान है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक माइनस दो और तीन। ठीक है, तो प्यारे छात्रों, यह जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे हमारे पंद्रह, वो बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। इन प्रश्नों को आप घर बैठकर अच्छे से लगाएं ताकि आपको परीक्षा में एक नंबर आसान तरीके से मिल सके। तो इसी के साथ अलविदा लेना चाहूँगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इस चैनल को आपने subscribe ना किया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करें। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।